हालो फ्रेंट्स नमस्कार स्वागत आपका फिर्चे एक बार मेरे यूटूब चैनल में जैसा कि आप सब जानते हो त्यार मार्च की जो रेलवे एंटिपसी की जो एक्जाम है फेस्ट शिप्ट की वो समापत हो चुकी है और आज की शिप्ट में कौन-कौन से क्यूशन पु में कमेंट कर देना ताकि जब भी कोई नए स्टुडेंट ये वीडियो देखेगा उनको पता चल सके कि आज की सिप्ट में कौन-कौन से क्यूशन पूछे गए हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज निचे दिए गए रैड कलर के कि इसे हैं 2019 का लोक सबाच्ट चुनाव कितने चर्णों में हुआ था यानि 2017 में जो लोक सबाका जो चुना हुआ था वो कितने हैं चर्णों में संपन हुआ दो इसके बाद में हमारा नेक्ट क्यूशन है वाई आई एम हिंदू यानि वाई आई एम हिंदू पुस्तक है एक के लेखक कोन है यानि जो वाई आई एम हिंदू है इस पुस्तक के लेखक कोन है इसका राय टांसर है ससी थरूर इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्योशन है नंदा देवी परवत किस राजे में इस्तित है यानि जो नंदा देवी परवत है वह कौन से राज्य में इस्तित है इसका रायट आमसर है उत्तराखंड राज्य में जो नंदा देवी परवत है वह इस्तित है और कौन से जिले में इस्तित है उत्तराखंड के जो चामोली जिला है वहाँ पर उत्तराखंड के जो राज्य है वहाँ पर चामुली जिले में इस्तित है जो नंदा देवी परवत है बारत की दूसरी और दुनिया की 23 चोटी है यानि जो नंदा देवी जो परवत है यह बारत की तो दूसरी और दुनिया की 23 चोटी है इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्यूशन है बारत में कब तक मलेरिय को मुक्त होने का जो target है वो रखा गया है इसका रायट आनसुरा बारत्वी चिकित्सा जो अनुसंदान परिशद ने 2027 तक malaria मुक्त होने का जो लक्सी है वो target रखा गया है और 2030 तक malaria को जड़ से खतम करने का लक्सी है जो target है वो रखा गया है इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्यूशन है स्यूक्त राष्टर का नाम पहली बार किसने प्रियोग किया था यानि जो स्यूक्त राष्टर है इसका नाम सबसे पहले किसने प्रियोग में लिया था या प्रियोग किया था इसका रायट अंसर है अमेरीकी राष्टरपती फ्रेंकलीन डी रुजवे के द्वारा इसका नायम स्यूक्त राष्टर नाम पहली बार प्रयोग में लिया गया था इसके बाद में हमारा नेक्ट क्योशन है बारत में राष्टर गान पहली बार किस अधिवेशन में गाया गया था यानि जो बारत का जो राष्ट्रगान को है उसको पहली बार गाया गया था जो 24 जनवरी 1950 है को सविदान सभा ने इसे राष्ट्रगान की उपादी दी थी इसके बाद में हमारा गवर्णर जो कोन थे इसका राष्ट आंसर लोड मांट बटेन इसके परथम गवर्णर जनरल थे इसके बाद में हमारा next question है बार्त का पर्थम सविदान संसोधन कब हुआ था यानि जो बार्देश है इसका पर्थम सविदान संसोधन है ये कब हुआ था इसका right answer है बार्त ये परदान मंत्री ज्वाला नेरु द्वारा कि दस मईं 2021 को पेस किया गया था जिसे 18 जून 2021 को संसद के पास कर दिया गया था यानि जो संसोधन कब हुआ था गुन्नी 1901 में हो गया था महि 10-09 01 को पास किया गया था आठारा जुन 1901 को इसे पास किया गया था इसके बाद में हमारा next question है किम जों है का के साथ सक था यानि जो किम जों में का के सास्क है इसका राय टानसर उत्री कोरिया के किम जोंग सास्क है इसके बाद में मारा नेक्स्ट क्यूशन है शिजदा एम पेबोस परभा का परचलन किस ने किया था यानि जो शिजदा है पेबोस पर्था है इसका चलन या पर्चलन किसके द्वारा किया गया था इसका रायट आंसर है बलमन के द्वारा शिजदा का मतलब है जुक कर सुल्तान को नमस्कार करना और पेबोस का जो अर्थ है वो सुल्तान के पेरों को चुमना इस पर्था का अंत सांजा के द्वारा किया गया था यानि जो यह पर्था थी इसका अंत किसके द्वारा किया गया था जो सांजा है इसके द्वारा इस पर्था का अंत किया गया था इसके बाद में हमारा मिसाइल मेन के नाम से किसे जाना जाता है यानि जो मिसाइल मेन है इसके नाम से किसे जाना जाता है इसका राइट आंसर है डॉक्टर एपिजे अब्दुलकलाम को मिसाइल मेन के नाम से जाना जाता है इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्यूशन है इन में से कौन से महारतन जो जी किसे दिया गया था यानि जो अर्थ सास्तर है इसमें पर्थम जो नोबल पुरुसका रहा वो किसने या किसे दिया गया था इसका रायट आंसरा अर्मत्य सेन को कप दिया गया था 1908 में को इसके बाद में हमारा next question है सारक सदस्यों की संक्या कितनी होती है यानि जो सारक सदस्यों है इसकी संक्या कितनी होती है इसका right answer अ mop जो सार्च से इसकी full forum होती है South Asian Association for Regional Corporation इसकी स्तापना कब होती है सरस्य की या सारक की स्तापना कब होती है 8 December 1985 में इसकी स्थापना होती है और जो इसका मुख्याले है सार्च का वह कहां पर इस्तित है काट मांडू में इसका मुख्याले इस्तित है और इसके अंतरगत कौन से देश आते हैं जो बार्थ है अफगानिस्तान है पाकिस्तान नेपाल बांगला देश सिर्लंका है बुठान मालदीव यह सब डिस Kिसक्चे impacted आती है सारक के आती है इसके बाद में हमारा नेक्स्ट कुशन है जो कंदरिया मादेव मंदिर किस राजे में इस्तित और या या जो कंदरिया का इसके बाद में इसके बाद में नेक्स प्रोटोप्लाजम है इसकी खोज किस ने की थी? यायनि जो proto plasm में इसकी खौज किस ने की थी इसका right answer है दुजारदिन ने जो proto plasm इसकी खौज की थी और इसका नाम यायनि जो proto plasm में ये नाम किस ने रखा था सार कोड ने proto plasm का नाम रखा था इसके बाद में मारा next question है सविदान सभा का पर्थम बेठक कब हुआ था यानि जो सविदान सभा है इसकी पर्थम बेठक कब होती है इसका right answer है 9 December 1946 को सविदान सभा की पर्थम बेठक होती है इसके बाद में हमारा next question है चोरी-चोरा हत्याकांड कब हुआ था यानि जो चौरी-चोरा हत्यकांड ये कब हुआ था इसका right answer है 1922 को हुआ था इसके बाद में हमारा next question है चंदरमा की कक्सा में पहुचने वाले पहले satellite का क्या नाम था यानि जो चंदरमा की कक्सा में पहुचने वाले जो सबसे पहले जो satellite पहुचा था उसका क्या नाम था इसका राइट आंसर है लूना टेन क्या नाम था लूना टेन और चंद्रमा की लिए पहला कर्त्रिम उपगरा का बेजा गया था 31 मार्च गुनिश्व 66 को लौंच किया गया था इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्यूशन है यह दोस्तों केंपूटर से रि करणे के लिए उप्योग में लिया जाता वह है ट्रशी स्टार जबकी लिए नडू कर्ने के लिए फिर्प्योग का उपयोग क्या जाता है इसके बाद में हमारा में ग्यार वी पंचवर्ची योजना में कितने विकास दर का लक्सि रखा गया था यानि जो जो वनष्पति विज्ञान्हे जनक्य कोन है यह उमद्व स्थप्ट्टि विज्ञान के जनक है तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आज की सिप्ट का पेपर देखर आयो हो और प्लीज आपको जो जो क्यूशन याद है प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना ताकि जब भी कोई नय श्टुडेंट ये वीडियो देखेगा उनको किलिक कर देना ताकि जब भी मैं कोई नय वीडियो अप्लोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास म्यूचे चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर फ्रेंड्स जेह हिन दोस्तु वीडियो देखने के वास्ते थैंक्यू भाई लोग और अब इसको लाइक भी करो भाई कमेंड भी करो और सब्सक्राइब भी करो ये तुमारा अपना चैनल है दादा अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आओ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे